यूक्रेन में हुआ चेरनोबिल डिजास्टर दुनिया के इतिहास में सबसे खतरनाक न्यूक्लियर डिजास्टर था। आज के दिन तक वहां पर एक 19 मील की एक्सक्लूजन जोन बनी हुई है क्योंकि लोग वहां रह नहीं सकते। आने वाली कई सदियों तक वहां पर रेडियो एक्टिविटी के लेवल्स बहुत हाई रहेंगे। लेकिन साल 1991 में साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया कि हालांकि यह जगह इंसानों के लिए सेफ नहीं है, यहां पर एक स्पेशल तरीके की फंगस उगने लग रही है जो Radiation को खा सकती है। इसका नाम है क्रिप्टोकोकस नियोफॉर्मांस fungi और इसके पीछे बेसिक रीजन यह है कि इस फंगस के अंदर बहुत हाई अमाउंट ऑफ मेलानिन है। मेलानिन वही पिगमेंट है जो इंसानों के स्किन में भी पाया जाता है। जितना ज्यादा मेलानिन आपकी स्किन में होता है उतना ही ज्यादा स्किन कलर आपका डार्क होता है और उतना ही ज्यादा आप अल्ट्रावायलेट रेज से प्रोटेक्टेड रहते हो। इस फंगस के अंदर इतना ज्यादा मेलानिन है कि ना सिर्फ Radiation को अब्सॉर्ब कर सकती है बल्कि Radiation को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में भी कन्वर्ट कर सकती है। इस प्रोसेस को कहा जाता है रेडियो सिंथेसिस। नासा में काम कर रहे साइंटिस्ट का मानना है कि हो सकता है आने वाले टाइम में वो रेडियो सिंथेसिस इस फंगस से सीखें और उससे नई टेक्नोलॉजीज डेवलप कर सकें।